पहले गर्दन में आ गया। रहने दीजिए, रहने दीजिए। नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। बिहार में उपचुनाव होने वाले हैं। कांग्रेस पार्टी ने अपनी फौज तैयार कर रखी है, एक से एक दिग्गज युवाओं को मौका दिया है स्टार प्रचारक के रूप में। लेकिन वहीं बहुत अफसोस की बात है कि इसमें कई ऐसे दिग्गज नेता हैं जो कांग्रेस के अध्यक्ष भी हैं, उन्हें जगह नहीं मिला है, शामिल नहीं किया गया, उन्हें स्टार प्रचारक से दूर रखा गया। सवाल यही है कि आखिर क्यों? इसी चीज़ पर आज हम लोग बातचीत करेंगे कि आखिर सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, ये तमाम लोग उपचुनाव में स्टार प्रचारक के रूप में नहीं है, तो क्यों? क्या कांग्रेस पार्टी एक नई रणनीति तैयार कर रही है? क्या इससे पंजाब माफ कीजिए बिहार के उपचुनाव में फतेह पा लेगी? ये सबसे बड़ी बात रहेगी बात रहेगी। वहीं कन्हैया को जो जिम्मेदारियां दी गई है वो इस इम्तिहान में कैसे पास करेंगे, इन तमाम चीज़ों पर आज हम लोग जिक्र करेंगे। नेहा इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। नेहा, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहला सवाल यही है, बिहार में उपचुनाव होने वाले हैं, टॉप लिस्ट जारी भी हो गया, लेकिन सोनिया गांधी जो कांग्रेस की अध्यक्ष हैं उनको स्टार प्रचारक में शामिल ना करना कितना बड़ा वजह हो सकता है, क्या मकसद हो सकता है कांग्रेस पार्टी का? नेहा।
<clears throat> देखिए, इसमें अगर कांग्रेस पार्टी का मतलब सोनिया गांधी का नाम जो प्रचार लिस्ट में शामिल नहीं किया प्रचारक लिस्ट में, तो उसका एक, एक वजह ये भी हो सकती है कि का, मतलब कि विधानसभा चुनाव आने वाले हैं, जो पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, तो उन विधानसभा चुनाव की तैयारियों में लगी हुई है आलाकमान, पार्टी आलाकमान, तो इस वजह को देखते हुए भी शायद क्या पता पार्ट उनका नाम ना रखा हो प्रचारक लिस्ट में, ये भी कारण हो सकता है सबसे बड़ा।
हम्म, लेकिन वही अगर चलिए ठीक है, आपकी बात मान भी लूं अगर नेहा मैम कि ठीक है आप जो कह रही हैं वो अगर सही भी है, तो फिर राहुल गांधी, प्रियंका गांधी ये तो युवा नेता है, ये कांग्रेस पार्टी की जिम्मेदारियां को निभा रहे हैं, हर जगह हर मुद्दे को उठा रहे हैं, और ऐसे वक्त में इनको भी शामिल नहीं किया गया है, ये क्या वजह हो सकती है?
इसकी वजह कुछ इतनी मतलब इतनी हम नजर डालने वाली वजह नहीं है। अब अगर आप युवा की बात करते हैं तो उसी लिस्ट में सबसे टॉप पे जो फर्स्ट नंबर पे नाम है वो kanhaiya kumar का है।
हम्म। हम्म।
अ, शायद आप भी जानते होंगे इसको कि kanhaiya kumar का नाम फर्स्ट नंबर पे है, वो भी एक युवा है।
हम्म। हम्म, हम्म।
अगर राहुल गांधी और सोनिया गांधी या प्रियंका गांधी का किसी का नाम नहीं है तो इसमें कहीं ना कहीं छोटी मोटी बात ये होगी कि वो उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव की पूरी तैयारियों में लगे हैं, क्योंकि शायद उपचुनाव से ज्यादा जरूरी विधानसभा चुनाव है।
हम्म, लेकिन इसका मतलब ये भी अ, बिल्कुल अगर आप जैसा कह रही हैं नेहा कि उपचुनाव से ज्यादा जरूरी विधानसभा, बिल्कुल विधानसभा चुनाव बहुत बड़े चुनाव होते हैं, इसका मतलब जो उपचुनाव होने वाले हैं वो कांग्रेस कांग्रेस के मद्देनजर वो हल्के हैं, उसको ज्यादा तवज्जो नहीं दे रहे हैं, यही वजह तो है ना, अ, हल्के में ले रहे हैं, यही वजह तो है क्योंकि उन्होंने सोनिया गांधी अ, को भी बाहर रखा है स्टार प्रचारक से, और यहाँ तक कि राहुल प्रियंका गांधी को भी शामिल नहीं किया। इससे तो विपक्ष को आसान हो जाएगा, जो तमाम विपक्ष हैं उसके लिए तो आसान हो जाएगा, क्योंकि इनका जो वैल्यू है राहुल प्रियंका का, वो इतना जल्दी कन्हैया उस जिम्मेदारी को तो नहीं निभा सकते ना।
हाँ, ये बात तो है कि कन्हैया अभी-अभी नए हैं इस <clears throat> सब राजनीति में मतलब कांग्रेस पार्टी का जो अभी साहब उनको जिम्मा क्या पता उनको कितनी बड़ी जिम्मेदारियाँ आगे जाके दी जाए, लेकिन इस सारे पूरे खेल खेल में वो अभी नए हैं।
हम्म।
और अगर पार्टी में स्टार प्रचारक की लिस्ट में अगर सोनिया गांधी या राहुल गांधी या प्रियंका गांधी का नाम नहीं है, तो उसमें कहीं ना कहीं ये देखा जा रहा है, ये देखने को मिल रहा है कि जो विधानसभा चुनाव है वो एक बहुत बड़े लेवल के चुनाव है।
हम्म।
और अगर बिहार में जो उपचुनाव होने वाले हैं उसमें अगर उनका नाम नहीं लिया जाता है तो इससे शायद कांग्रेस को भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा है ज्यादा, क्योंकि अगर कांग्रेस को शायद फर्क पड़ता है या पार्टी आलाकमान को कोई फर्क पड़ता है तो इस वक्त बहुत तंज भी होने लगते, तंज पे तंज कसे जाते विपक्षी पार्टियां।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
वैसे तो उनको मौका मिल ही गया है बोलने के लिए, वो कुछ ना कुछ बोलेंगी जरूर कि पार्टी को स्टार प्रचारक की लिस्ट में नाम नहीं है, लेकिन शायद मेरे ख्याल से कांग्रेस को इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
फर्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन अगर कन्हैया का सिर्फ जिक्र करें नेहा, तो आपने देखा कि किस तरह से नेहा कन्हैया पे किस तरह से आरोप हैं, देश विरोधी नारे के आरोप हैं, बीजेपी पे वो हमेशा हमलावर रहे हैं, कटाक्ष करते हैं, तरह तरह के सवाल पूछते हैं। अगर उन तमाम चीज़ों को देखा जाए नेहा, और जो दाव कांग्रेस पार्टी ने खेला है इस इतनी बड़ी जिम्मेदारी देकर, क्या आपको लगता है कि वो उसको निभा पाएंगे? क्या आपको लगता है कि कांग्रेस से डिफेंड कर पाएंगे? पहले वो पार्टी में नहीं थे तो वो एक आरोप लगाते थे, बयानबाजियां करते थे, लेकिन पार्टी में आते ही जिम्मेदारियां होती है, पार्टी के गाइडलाइंस होते हैं, उसके तहत आप बोल सकते हैं, बाहर नहीं जा सकते। तो क्या उस तरह से अटैक कर पाएंगे kanhaiya kumar भारतीय जनता पार्टी पे जैसे पार्टी में न रहकर करते थे?
देखिए, जब से kanhaiya kumar बयानबाजी से जब से चर्चा में आए हैं, अपने नारेबाजी को लेकर चर्चा में आए हैं, विपक्षी पार्टियों की तब से ही नजर थी kanhaiya kumar पे कि ये हमेशा बीजेपी के खिलाफ ही बोलते हैं, बीजेपी पे हमेशा तंज करते रहते हैं।
हम्म।
तब से ही कांग्रेस पार्टी की kanhaiya kumar पे नजर थी कि, और वैसे भी आपको बखूबी जानते होंगे कि कांग्रेस पार्टी कैसे युवाओं को शामिल करने में कितना दिलचस्प हो रही है, कितनी चाह दिखा रही है।
बिल्कुल।
तो इसी वजह से जब कांग्रेस पार्टी ने अगर kanhaiya kumar को ये जिम्मेदारी दी है तो कहीं ना कहीं कुछ सोच समझ के दी होगी। और ये तो अब आने वाला वक्त ही बताएगा अगर उनको जो जिम्मेदारियां दी है वो कितनी बखूबी से निभाते हैं या नहीं निभाते हैं। और रही दूसरी बात कि उन पे देशद्रोह का आरोप लगा हुआ है, इन इतना सब कुछ चीजों का आरोप लगा हुआ है, तो वो सब देखते हुए भी कांग्रेस ने अगर इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी है तो उसमें कुछ ना कुछ कुछ बड़ा ही होगा।
बिल्कुल आरोप लगा हो, बिल्कुल।
किसी और को क्यों नहीं दी है जी सब जिम्मेदारी उन्होंने, कि कोई कोई और युवा भी वो ढूंढ सकते थे।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं। एक आखिरी सवाल ये भी है नेहा, और वो ये कि आपने देखा जैसा आपने विधानसभा चुनाव का जिक्र किया जो 2020 में हुए, उसमें आपने बाखूबी देखा कि आरजेडी और कांग्रेस एक साथ मिलकर चुनाव लड़ी। इसमें कोई शक नहीं कि आरजेडी का प्रदर्शन काफ़ी शानदार रहा, इसे वो जो है दूसरे नंबर की पार्टी रही, लेकिन भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू की गठबंधन से जो है आज नीतीश सरकार में है। तो सवाल ये है कि विधानसभा चुनाव में कांग्रेस और आरजेडी एक साथ थे, गठबंधन में थे, लेकिन उपचुनाव में वो देखते हुए नजर नहीं आ रहे। जब से कन्हैया आ रहे, आए हैं कांग्रेस का दामन थामे है, तब से तू-तू मैं-मैं की लड़ाई शुरू हो गई है अ, कांग्रेस में उम, कांग्रेस और आरजेडी में। सवाल ये भी है कि क्या अ, खास करके लालू और तेजस्वी जो है कन्हैया को देखने देखना नहीं मांगते हैं, तो क्या लालू और तेजस्वी उम, का जो हमलावर रहता है, जो सवाल रहता है, क्या कन्हैया उसका जवाब दे पाएँगे? क्या उसे डिफेंड कर पाएँगे?
देखिए, कन्हैया की वजह से जो गठबंधन में जो बीच में दरार आ रही है और नहीं चाह रहे हैं लोग कि कन्हैया कांग्रेस में क्यों आया है, <coughs> क्यों कांग्रेस ने कन्हैया को ही चुना है, इस बात से लोग काफी खफा है।
हुँ। हुँ।
और जैसे कि अभी आपने बताया कि उन पे देशद्रोह के आरोप लगे हुए हैं, सिर्फ एक मेन यही मुद्दा है जिस मुद्दे की वजह से लोग नहीं चाह रहे हैं, विपक्षी पार्टियाँ नहीं चाह रही हैं या गठबंधन वाली पार्टियाँ नहीं चाह रही हैं कि कन्हैया कांग्रेस के लिए कुछ करे या कांग्रेस ने कन्हैया को क्यों चुना, क्योंकि कन्हैया जिस तरीके से बीजेपी पे हमलावर रहे हैं, हमेशा मोदी सरकार पे हमलावर रहे हैं, वो मतलब कुछ भी बोल देते हैं वो, जिस इन सब चीजों को देखते हुए गठबंधन वाली पार्टियाँ नहीं चाहती हैं कि कन्हैया को जिम्मेदारी दी जाए और आने वाले वक्त में कुछ बड़ी ही जिम्मेदारी दी जाए।
आरोप लगे। हुँ। हुँ। अ, ठीक है, बिल्कुल इसमें कोई स- अ, शक नहीं है। एक छोटा-सा और सवाल है नेहा आपसे अ, कि अ अ, कांग्रेस पे हमने आपने ज़िक्र किया, kanhaiya kumar पे हमने आपने ज़िक्र किया अ, बखूबी आरजेडी पे भी किया, लेकिन अ, वहीं अगर दूसरी तरफ ध्यान दें, तो उपचुनाव तो होने वाले हैं, तमाम पार्टियाँ तैयारी कर रही हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी का अगर ज़िक्र करें नेहा ज़िक्र करें नेहा, तो सक्रिय नहीं दिख रही है, उनका दूर-दूर तक भी जो है अ, शोर-शराबा नहीं देखने को मिल रहा है, जैसा कि यूपी में देखने को मिला है। तो क्या ये मान लिया जाए कि उनके लिए ये चुनाव ज़्यादा अ, उतना महत्व नहीं है जितना कि बखूबी इसमें कोई शक नहीं कि यूपी में चुनाव है तो वो ज़िम्मेदारियाँ ज़्यादा है अ, उसके तवज्जो ज़्यादा है। क्या यही वजह तो नहीं है कि बिहार में जो उपचुनाव हो रहे हैं वहाँ अ, सुशील मोदी या फिर बा बाकी जितने भी नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के, उस तरह से सक्रियता नहीं दिखा पा रहे हैं, क्यों?
देखिए, भाजपा के लिए इस वक्त, बीजेपी के लिए जो इस वक्त सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है वो है उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव। और क्योंकि उत्तर प्रदेश की विधानसभा चुनाव पे पूरे देश की नजर है, सब लोगों की नजर है कि उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव कौन जीतने वाला है, किसको कुर्सी मिलने वाली है।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इसलिए शायद भाजपा सबसे ज्यादा जो अपना पूरा जोर लगा रही है, जो अपनी पूरी मतलब ताकत लगा रही है, वो उत्तर प्रदेश की विधानसभा चुनाव जीतने में लगा रही है।
हुँ।
अगर थोड़ा सा ध्यान भी अगर उत्तर प्रदेश से भटक जाए, अगर बिहार के उपचुनाव पे ध्यान दे दिया जाए, तो क्या पता वहाँ प्रियंका प्रियंका के खौफ से बीजेपी ये ना हो जाए कि कहीं प्रियंका गांधी अपनी जगह ना बना ले ज्यादा वहाँ पे, इस खौफ की वजह से, क्योंकि साफ साफ दिख रहा है, क्योंकि पंजाब में भी देखिए कांग्रेस ही आ, आने वाली है, बीजेपी का सफाया ही होता नजर आ रहा है।
हुँ। हुँ।
और राजस्थान की अगर बात करें तो वहां भी बीजेपी का सफाया होता नजर आ रहा है, वो तो नतीजे आने के बाद पता चलेगा और पूरे तरीके से। लेकिन अब सिर्फ बीजेपी के पास जो बचा है वो बचा है उत्तर प्रदेश, तो इसलिए वो उपचुनाव पे ज्यादा ध्यान नहीं देती दिख रही है और सक्रियता होती नहीं दिखाई दे रही है।
हुँ। नहीं, बिल्कुल, बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है। अब देखना यही होगा कि आखिर अ, कांग्रेस पार्टी ने जो ज़िम्मेदारियाँ Kanhaiya Kumar को दी है, वो इस इम्तिहान में पास होते हैं या नहीं, ये तो आने वाले वक्त में पता चलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया नेहा हमें इन तमाम सवालों का जवाब देने के लिए। फिलहाल के लिए इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, बाकी खबरों के लिए बने रहे SPN9news तक। नमस्कार।